So guys welcome to white devil. तो यार बहुत दिनों से मैं बिल्कुल भी नल्ले की तरह बैठा हुआ था कि कुछ नए अपडेट्स आए, तो फाइनली वो अपडेट्स आ चुके हैं। तो वो कौन से मैं आपको एक एक करके बता दूंगा। और पहली वीडियो के शुरू होने से पहले मैं बोल दूं कि आज जितने भी अपडेट आएगा ये मत सोचना कि सीज़न टेन में आएगा, इसमें से ज़्यादातर ज़्यादातर क्या बोलूँ कि सभी सीज़न इलेवन में ही आने वाला है, क्योंकि वो हमारा जो टेस्ट सर्वर था पिछली बार का उसमें नाइन और टेन मिला के दे दिया गया था। और आपने अपडेट आने पर भी देखा है कि हमारा जो अपडेट था हाँ, लगभग सभी कुछ ऐड कर दिया है, सिर्फ सीज़न पर कुछ एक डेढ़ दो सौ या फिर कुछ ऐसे ही एम बी का अपडेट आए और बाकी मैप तो वगैरह सब टेस्ट सर्वर पर देखने को मिल गया है। तो हो सकता है कुछ ना भी आए, तो वीडियो को एंड तक देखना। So let's start the video. तो सबसे पहले एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा कि बहुत सारे बंदे सोचते होंगे कि हम सीओडी को लीकर्स हैं, तो भाई एक चीज़ अपने दिमाग में सही तरह से डाल लो कि हम लीकर्स नहीं, हम अपडेटर्स हैं। जो लीकर्स होते हैं उनसे हम वो लीक या पिक्चर वगैरह लेते हैं और फिर एक अलग से वीडियो बना के या फिर कहूँ कि अलग ही प्लेटफॉर्म में आके जो है वो लीक्स हमें अपडेट के तौर पे सभी जो बंदे हैं उनको बता देता हूँ, ताकि वो अपना जो सस्पेंस है वो बरकरार है या फिर जो हाइक है वो थोड़ा सस्पेंस में आए या फिर कुछ कहूँ कि बंदों को कुछ हेल्प हो जाए, जो भी समझना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सबसे पहले अपडेट निकल के आता है या फिर बोलूँ कि जो अपडेट मुझे मिला है, तो उसमें क्या बोला है कि जो हमारा जो सीओडी का घोस्ट है, जो घोस्ट कैरेक्टर है, हो सकता है कि नेक्स्ट सीजन में हमें देखने को मिल जाए, क्योंकि भाई सीओडी में जो सबसे फेमस कैरेक्टर या फिर बोलूँ कि हीरो टाइप का जो कैरेक्टर है वो घोस्ट ही है। और आप लोगों ने देखा है कि बहुत बार हमें घोस्ट का कैरेक्टर किसी न किसी मेथड से देखने को मिला है, चाहे वो बैटल पास से हो या फिर कैरेट से हो या फिर कुछ इवेंट वगैरह जो भी हो, लेकिन आज तक फ्री में नहीं दिया गया है। तो हो सकता है कि सीओडी वालों का कुछ नया प्लान हो और सीजन इलेवन में सीओडी के तरफ से या फिर बोलूँ कि जो एनिवर्सरी है, और आपने भी तो देखा ही होगा कि सीओडी का एनिवर्सरी में बहुत सारी न्यू न्यू चीज़ें आने वाला है, तो हो सकता है कि उनमें घोस्ट का कैरेक्टर भी हो, तो वो फ्री में तो होगा ही बिल्कुल ही, और घोस्ट का कैरेक्टर भी दिया जाएगा और भी बहुत सारी चीज़ें नई नई आएंगी। तो हो सकता है ये कोई इवेंट के तौर पर या फिर कुछ और ही मेथड से दे दें। और भाई जो नेक्स्ट होता है ना ज़ॉम्बी, तो ज़ॉम्बी के बारे में मैंने पिछले मैंने दोनों वीडियो डेडिकेटेड बनाया हुआ है, तो मैं लिंक नहीं दे रहा हूँ, अगर किसी ने नहीं देखा है तो जाकर चेक कर लेना कि ज़ॉम्बी के बारे में मैंने पूरा डिटेल में बता दिया है। तो थोड़ा सा छोटा करके अगर बोलूँ कि क्या है, तो सीओडी वालों ने पोस्ट किया था कि एनिवर्सरी में ज़ॉम्बी आएगा, और आएगा तो आएगा भाई, जो हमारा जो नया मैप था उसे ही लाएंगे, पिछली वाले की तरह वैसे वो डब्बा कुछ नहीं पकड़ाएंगे, तो ठीक है ना।
और भाई जो हमारा new map आने वाला था बीआर में, जिसका नाम रटने में मुझे दो दिन लग गया और मैंने वीडियो बनाया तो दिखाया कि कुछ नहीं आएगा या फिर कोई अपडेट नहीं था। तो यहाँ पर सीओडी वालों के द्वारा बताया जा रहा है कि हमारा जो न्यू एल्केट्राज मैप था तो वो बेसिकली बीआर के लिए आएगा और बीआर का new map भी आएगा सीजन 11 में। तो एक चीज़ भाई ध्यान रखना कि मैं कंफर्म नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि ये भी एक लीक ही है पिछली बार की तरह ही। तो पिछली बार जैसे सब काम बंद हो गया तो ऐसा भी हो सकता है, लेकिन इस बार चांसेस थोड़ा बढ़ गए हैं, पहले की तरह नहीं रहे कि चांसेस कम हो। इस बार का चांस थोड़ा ज़्यादा है कि एल्केट्राज मैप हमें देखने को मिल जाए। और जो बेसिकली इसके बारे में जो पता चला है तो वो है कि जो एल्केट्राज मैप होगा वो हमारा जो वार जोन है वो वार जोन का ही मैप होगा, मतलब कि ये थोड़ा बैटल रॉयल टाइप का नहीं होगा। जो वार जोन में बंदे आते हैं एक बार दो बार मारते हैं फिर वापस रिस्पॉन होते हैं, ठीक वैसे ही वार जोन का आएगा। और वार जोन परमानेंट आएगा, जैसे आप कुछ दिन पहले देखा है कि वार जोन आया था, अभी तो नहीं है, अभी फिर भाग गया, तो ऐसे दौड़ता भागता नहीं फिरेगा, वार जोन एकदम परमानेंट होगा, फिक्स्ड हो जाएगा। और उसमें जो बंदे आएंगे वो ट्वेंटी ट्वेंटी या फिर फिफ्टी फिफ्टी का होगा, ऐसे हंड्रेड प्लेयर्स नहीं आएंगे क्योंकि मैप बहुत ही छोटा है, मैंने बहुत पहले ही बता दिया था। और एल्केट्राज मैप के बारे में थोड़ा डिटेल चाहिए तो उसके लिए भी वीडियो है, जाकर चेकआउट मार लेना एक बार। तो यार सीजन 11 में हमें फ्रैंक वुड्स का भी कैरेक्टर देखने को मिल जाएगा, लेकिन भाई बेसिकली ये फ्री में नहीं होगा। तो फ्रैंक वुड्स के कैरेक्टर के एक टैगलाइन भी था कि ये जंगलों में रहने वाला है और हमारे जो मोगली है उसका छोटा भाई भी है, तो जंगलों में रहता है। तो न्यू गन के तौर पर हमें ये गन देखने को मिल जाएगा। और ये कौन सी गन है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप सभी ने कहीं ना कहीं या फिर किसी एक टाइम पे इसे लेके खेला ही होगा। तो ये तो थी सीज़न 11 की थोड़ा अपडेट, और मुझे इस अपडेट की ज़्यादातर पिक्चर्स दिखाने लायक नहीं था तो इसलिए मैंने वीडियो में नहीं दिखाया है। सिर्फ ये गन का जो गन का पिक्चर है और जो new character आने वाला है फ्रैंक का, तो उसका ही दिखाया है। और बाकी जो मैंने बार बार किया तो वो सब एक तरीके से लीक ही था, और हो सकता है कि मोस्टली हो सकता है कि आ जाए। और जो न्यू ghost वाला कैरेक्टर है तो वो मुझे बहुत ही पसंद है, और मैं भी वेट कर रहा हूँ कि सीज़न 11 आ जाए, जो ghost का कैरेक्टर मैं भी ले सकूँ। और जो होता है ना, जो सीज़न 11 आने वाला है तो वो एफ टू प्ले होगा। तो ज़्यादातर लोगों को एफ टू प्ले के बारे में पता नहीं होगा, मुझे भी पता नहीं था, मुझे भी रिसेंटली इस पोस्ट देख के पता ही चला। तो एफ टू प्ले का मतलब है कि फ्री टू प्ले, जो बंदे बाई नहीं कर सकते हैं या फिर कहूँ कि जो बंदे एकदम ही पैसे खर्च नहीं करते गेम में, तो उन बंदों के लिए सीज़न 11 बहुत ही बेहतरीन होने वाला है, क्योंकि काफ़ी सारे चीज़ें फ्री में दिया जाएगा। तो मैंने बोला था कि ghost का कैरेक्टर फ्री में देखा जाएगा, तो ये इसी में इंक्लूड होता है कि हमें ghost का कैरेक्टर फ्री में देखने को मिल जाए। और भी नई सारी चीज़ें हैं जैसे कि गन स्किन, लेजेंडरी वाला, और भी कई कैरेक्टर या फिर कुछ भी हो।
और सीओडी वालों ने भी कंफर्म किया था कि सीओडी का जो फर्स्ट एनिवर्सरी आने वाला है तो वो बहुत ही धांसू होगा। और बहुत पहले सीओडी वालों ने भी कंफर्म किया था कि पहली बार मोबाइल हिस्ट्री में होगा, ऐसा ही कुछ लाएंगे, तो वो तब तक देखने को नहीं मिला है, लेकिन सीज़न 11 और 12 में तो डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा। और सीओडी पहले से तो काफ़ी बेहतर हो ही चुका है। हमारा जो टेंसेंट है उसको पिछवाड़े में लात मारने के बाद तो सीज़न 10 में और भी कुछ इम्प्रूव होगा, जैसे कि गेम प्ले में बहुत बंदों का थोड़ा थोड़ा लैग होता है, हालांकि पहले तो चलता ही नहीं था, अभी तो चलता है। तो ये सब लैग वगैरह भी ठीक कर दिया जाएगा सीज़न 10 में, और 11 में तो भाई धमाका होने वाला है। तो आज का वीडियो यहीं तक था। और अगर किसी बंदों को गनस्मिथ में कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो मुझे कमेंट करके बताना, और किसी बंदों का अगर रिकॉल कंट्रोल नहीं हो रहा है तो मेरा सेकंड चैनल में जाकर देख सकते हैं, मैंने अपने सेकंड चैनल में डाला हुआ है कि कैसे अपने रिकॉल को कंट्रोल करें, मैनुअल भी और गनस्मिथ के बारे में भी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।